जय हिंद दोस्तों। बहुत सारे लोगों ने सवाल किया है कि कितना बैंक अकाउंट कितना रख सकते हैं, चाहे saving account हो चाहे current account हो। इसके अलावा एक बैंक अकाउंट पर कितना लेन देन कर सकते हैं साल में अधिकतम कि टैक्स ना देना पड़े, इनकम टैक्स ना भरना पड़े। कई तरह के सवाल है। एक तो बेसिक सवाल ये होता है कि मेरा 10 बैंक, 8 बैंक, 7 बैंक में अकाउंट है, क्या इसका कोई निगेटिव प्रभाव पड़ेगा, या फिर साल में कितना लेन देन कर सकते हैं सारे अकाउंट को मिलाकर, या फिर एक अकाउंट पर कितना लिमिट सरकार ने तय किया है, कितना लिमिट आरबीआई ने तय किया है। ऐसे ऐसे सवाल। हालांकि इस पर पहले भी मैं वीडियो बनाया हूँ, लेकिन बहुत सारे नए सब्सक्राइबर जुड़ते हैं तो उनके लिए बताना जरूरी होता है, क्योंकि कमेंट में बहुत सारे सवाल इस तरह के आते रहते हैं। सारा क्लियर करूंगा क्योंकि अकाउंट सबके पास होता है, तो आप पूरे वीडियो में बने रहेंगे। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक आप जरूर कर देंगे। देखिए, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे वीडियो देखा होगा, कहा जाता है कि आप 2 बैंक अकाउंट रख सकते हैं, 3 बैंक अकाउंट रख सकते हैं, 4 बैंक अकाउंट रख सकते हैं, ज़्यादा बैंक अकाउंट नहीं रखना चाहिए। तो ये इसलिए कहा जाता है ताकि आप पर लोड ना पड़े, आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो, आपको किसी प्रकार का कोई परेशानी नहीं हो। जैसे कि आपके पास 4 अकाउंट है, 5 अकाउंट है, 7 अकाउंट है, तो आपको मिनिमम बैलेंस मेंटेन करना है। सभी का डेबिट कार्ड का चार्ज जो ईयरली होता है वो भरना होता है, चेकबुक का चार्ज लगता है। अगर मिनिमम बैलेंस मेंटेन नहीं करते हैं तो मिनिमम बैलेंस चार्जेज करता है। तो इसलिए लोग कहते हैं, या फिर कोई भी आपको सलाहकार ये बताता है कि आप 4, 5, 10, 12 अकाउंट ना रखें, जितना जरूरत हो 1 से 2 रखें, मैक्सिमम 3 रखें। तो इसलिए कहा जाता है कि जितना मेंटेन कर सके उतना रखें। आरबीआई के तरफ से या फिर सरकार के तरफ से या फिर वित्त मंत्रालय के तरफ से कोई भी कभी भी नोटिफिकेशन कोई इस तरह का नहीं आया है, नहीं ऐसा कोई गाइडलाइन है कि आपको एक ही अकाउंट रखना है, 2 ही रखना है या 10 रखना है। आपके पास जितना सक्षम है उतना बैंक अकाउंट रख सकते हैं। इसमें कोई भी किसी प्रकार का बंदिश नहीं है, किसी प्रकार का ऐसा रोक नहीं है, किसी प्रकार से आपको कोई भी बैंक अकाउंट खोलने से नहीं रोक सकता, चाहे जितना अकाउंट आप रख चुके हैं। तो ये समझ लीजिए कि अकाउंट खोलने के लिए आपको कोई रोक नहीं रहा है, बस आपको ये ध्यान रखना है कि कितना आप मेंटेन कर सकते हैं अकाउंट। तो ये बात आप समझ गए होंगे। अब बता रहा हूँ कि सही में अकाउंट 1 या 2 या 3 ही रखना चाहिए। कितना भी रखिए, आप 10 रखते हैं, 12 रखते हैं, 15 रखते हैं, बात बराबर ही आता है। आप आईटीआर फाइल करते हैं, चाहे कुछ भी करते हैं, सारे अकाउंट पर जो लेन देन करते हैं सारा का कैलकुलेशन होता है। तो उसी हिसाब से 2-3 अकाउंट रखे, सक्षम है तो। ऐसा खोलने वाले तो बहुत सारे अकाउंट खोल के रखते हैं। अब आते हैं कि इस सवाल पे कि कितना लेन देन कर सकते हैं एक अकाउंट पर, या फिर मेरे पास 2, 3, 4 बैंक अकाउंट है, saving account, current account, कोई भी अकाउंट है, तो कितना लेन देन कर सकते हैं ईयरली, ताकि मुझे इनकम टैक्स ना भरना पड़े, टैक्स ना देना पड़े। तो आपको बता दूं, देखिए ये भी कोई नियम ऐसा नहीं है आरबीआई के तरफ से या फिर सरकार के तरफ से कि आप साल का 10 लाख रुपया कर सकते हैं, साल का 20 लाख रुपया कर सकते हैं, साल का 50 लाख रुपया कर सकते हैं। ऐसा भी आपने सुना होगा कि साल का 10 लाख रुपया से ज़्यादा लेन देन करते हैं तो आपको टैक्स भरना पड़ेगा, पेनाल्टी लगेगा।
आपको बता दूं कि ऐसे भी saving account है, मैं खुद करता हूं, साल का 30-30 लाख 40-40 लाख रुपया saving account पर ट्रांजेक्शन हो जाता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ना ही आपको किसी प्रकार का नोटिस आएगा। अब देखो किस परिस्थिति में, इस पर भी कंडीशन है। ये 10 लाख की जो बात की जाती है तो 10 लाख ये कहा गया कि साल में 10 लाख तक कैश लेन देन कर सकते हैं, अकाउंट पर कैश जमा कर सकते हैं 10 लाख रुपया तक आप अपने Bank Account पर, चाहे वो आपका एक अकाउंट है चाहे 4 अकाउंट, सब पर 10-10 लाख रुपया तक कैश जमा कर सकते हैं। लेकिन इससे ज्यादा आपको करना है तो आपको ऑनलाइन करना पड़ेगा। ऑनलाइन ट्रांजैक्शन आप करते हैं, चाहे 30 लाख हो जाता है, 40 लाख हो जाता है, 50 लाख हो जाता है साल का, कोई फर्क नहीं पड़ता है। बशर्ते, इसका शर्त यह है कि आपके अकाउंट पर जो पैसा आ रहा है उसका सोर्स आपके पास होना चाहिए। ये आपको बताना पड़ेगा। अगर इनकम टैक्स से नोटिस आ गया तो ये आपको बताना पड़ेगा कि ये पैसा आया कहां से था, गया कहां है, किसका पैसा था, अगर आपका पैसा नहीं था तो किसका पैसा था, ये किस काम के लिए पैसा आया। तो ये आपको सोर्स रखना पड़ेगा। ये नहीं कि आपके अकाउंट पर 1 करोड़ 2 करोड़ रुपया आ रहा है saving account पर, आपके पास कोई जवाब ही नहीं है, तो उसे तो भाई अवैध राशि माना जाएगा, उसको तो काला धन माना जाएगा, फिर आपकी मुसीबत खड़ी हो सकती है। लेकिन आपको पता है कि मेरा बेटा विदेश में रहता है, वहां से 5 लाख रुपए उसने भेज दिया है, या फिर मेरा कोई रिश्तेदार पैसा भेजा है, या फिर मेरा कोई प्रॉपर्टी बिका है उसका पैसा इस पर है, या फिर कोई बिजनेस है उसका पैसा मैंने रखा है इस पर, या फिर मेरा कोई इंश्योरेंस पॉलिसी पूरा हो गया था, मैच्योरिटी हो गया था, उसमें से पैसा आया हुआ है, ये है, या फिर मैंने कहीं एफडी कर रखा था उसमें से पैसा आया, या फिर किसी प्रकार का पैसा, ये आपके पास सोर्स होना चाहिए, उसका प्रूफ होना चाहिए कि कल होके इनकम टैक्स आपसे जवाब मांगे तो आप बता सके कि ये मेरा पैसा यहाँ से आया है। तो पैसा आने का सोर्स आपके पास है कि कहाँ से आया और कहाँ गया, तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। आप कितना भी चाहे लेन देन कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि saving account है तो आप करोड़ पार नहीं करने दे साल में, ऑनलाइन ही कर रहा है तो 10 लाख 20 लाख 15 लाख 25 लाख 30 लाख कर सकते हैं, क्योंकि इतना नॉर्मल होता है, लोग लेन देन करते हैं। हाँ, करंट अकाउंट है तो उसमें कोई अनलिमिटेड है, लिमिट नहीं है, आप कितना भी लेन देन कर सकते हैं। अब ये करंट अकाउंट की बात चलिए तो मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि जो बिजनेसमैन है उसी का करंट अकाउंट खुलता है। जो बिजनेसमैन है या फिर बिजनेस करते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं, कंपनी चलाते हैं, कोई शॉप चलाते हैं, कोई संस्थान चलाते हैं, उसी का चालू खाता खुलता है। जिनका जीएसटी नंबर होता है उन्हीं का खुलता है, या फिर जिनका एमएसएमई होता है उन्हीं का खुलता है। आपको बता दूं ऐसा कुछ भी नहीं। करंट अकाउंट दो तरह का होता है चालू खाता। एक तो होता है कि जो बिजनेस वालों के लिए, जो आपने सोचा कि जीएसटी वालों का खुलता है, एमएसएमई वालों का खुलता है, तो जो बिजनेस वाले हैं उनके लिए खुलता है, वो प्रतिष्ठान के नाम से उनका खुलता है, उनके बिजनेस के नाम से खुलता है, उनकी कंपनी के नाम से खुलता है, उनका जो नाम होता है उस तरह से व्यापारी जो व्यापार करते हैं उस व्यापार के लिए खुलता है, वो अलग होता है, उसके लिए जीएसटी नंबर होना जरूरी है क्योंकि उस पर व्यापार का पैसा आता जाता है। लेकिन एक होता है इंडिविजुअल करंट अकाउंट, वो हर बैंक में खुलता है, आप पता कर सकते हैं इंडिविजुअल करंट अकाउंट। उसमें क्या होता है कि आप अपने नाम से करंट अकाउंट खुलवाएंगे, उस पर भी आप जितना चाहे उतना लेन देन कर सकते हैं, चाहे वो करोड़ों में क्यों ना हो, कोई पूछने नहीं जाएगा कि पैसा कहाँ से आया कहाँ गया है, लेकिन आपके पास सोर्स होना चाहिए कि पैसा कहाँ से आया कहाँ गया। और दूसरा बताया तो करंट अकाउंट लोग इसलिए नहीं खुलवाना चाहते हैं, इंडिविजुअल भी खुलता है saving account की तरह जो मैंने आपको बताया, क्योंकि उसमें इंटरेस्ट नहीं मिलता। आपको करंट अकाउंट पे 1 रुपया भी इंटरेस्ट नहीं मिलता है। saving account पर तो 1, 2, 3% ईयरली मिल भी जाता है, लेकिन करंट अकाउंट पर किसी प्रकार का कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता है। इसीलिए लोग इंटरेस्ट इसमें नहीं जगाते, नहीं खोलते हैं, क्योंकि इंटरेस्ट ही नहीं मिल रहा है तो क्यों खोलूँ भाई। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका ट्रांजैक्शन बहुत अधिक होता है तो आप खुलवा सकते हैं करंट अकाउंट, करंट अकाउंट से ही लेन देन करें। बाकी कितना इनकम पर आपको कितना टैक्स देना है, कितना इन अर्निंग है आपका, कितना बचत है साल में कमाते हैं, कितना बचत करते हैं, किस तरह से टैक्स स्लैब है, इस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ। ये बैंक अकाउंट से रिलेटेड नहीं है, बैंक अकाउंट तो छोड़ दीजिए, ऐसे भी आप कितना कमाते हैं, कितना टैक्स देना है और कितना कमाने वालों को टैक्स लगता है, कितना कमाने वालों को कितना परसेंट लगता है, इस पर प्रॉपर एक वीडियो बना चुका हूँ डेडिकेटेड, जो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल रहा हूँ, आप चाहे तो जाकर देख सकते हैं। इसके बाद सारा चीज़ आपको समझ में आ जाएगा। दोस्तों आप जानते हैं कि समय समय पर आपको अवेयर करता रहता हूँ, अवेयरनेस वाली वीडियो बनाता रहता हूँ। आप जो सवाल करते हैं ज़्यादातर मैं उसी सवाल पर वीडियो बनाता हूँ। इस सवाल के जवाब में ही मैं वीडियो बनाया हूँ, क्योंकि इस टॉपिक को मैं बहुत पहले 6-7 महीने पहले भी एक वीडियो बनाया था। अब आपके सवालों पर मुझे दोबारा बनाना पड़ा है, तो इसी तरह से सवाल करिए, आपके सवालों पर वीडियो बनेगा, चाहे वो बैंक से रिलेटेड हो, इंश्योरेंस से रिलेटेड हो, लोन से रिलेटेड हो, फाइनेंस से रिलेटेड हो, mutual fund, SIP, post office, investment, finance, ऐसा कोई भी टॉपिक पर आप सवाल कर सकते हैं, आपके जवाब पर भी वीडियो जरूर बनाऊंगा। दोस्तों सब्सक्राइबर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लेकिन पुराना सब्सक्राइबर है तो इसके लिए कोटि कोटि धन्यवाद देता हूं, आभारी हूं आपका। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए मुद्दे के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।